Hello Friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं SuccessPath. आज के इस वीडियो में हम soil mechanics and foundation engineering के नेक्स्ट चैप्टर को कवर करने वाले हैं। आज का जो हमारा चैप्टर है चैप्टर टेन, मृदा की धारण क्षमता यानी कि Bearing Capacity of Soil, इसके ऊपर हम पूरी डिटेल बात करेंगे। Bearing Capacity of Soil के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उन सभी को हम इसी वीडियो में कवर करेंगे, पूरा ये चैप्टर। तो इस वीडियो पर इन तक बने रहें और यदि आप पीछे की वीडियो नहीं देखे हैं तो Soil Mechanics के Revision Class की प्लेलिस्ट में जाके आप पीछे की वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी आपको सही वीडियोस के जो प्लेलिस्ट की लिंक है वो मिल जाएगी, वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। सर्वेइंग की वीडियोज आपकी अपलोड हो चुकी है, ऐसे ही आपका जो भी वेस्ट Water Engineering की जो वीडियो है वो भी अपलोड हो चुकी है। जो इरिगेशन इंजीनियरिंग ड्राइंग है तो भी सभी की प्लेलिस्ट आपकी 5th Semester की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से लिंक आपको मिल जाएगा और वहाँ से आप जाके सभी वीडियो देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोस अपलोड हो चुकी है सभी सब्जेक्ट की, तो उसकी वीडियो जरूर देखें और वो क्वेश्चन जरूर तैयार कर लें। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बियरिंग कैपेसिटी क्या होती है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, पूछा जाता है एग्जाम में बियरिंग कैपेसिटी से रिलेटेड। तो जो धारण क्षमता होती है, बियरिंग कैपेसिटी होती है, नींव की धारण क्षमता वह अधिकतम भार है जो मृदा इकाई क्षेत्रफल पर भंग हुए बिना वहन करती है। धारण क्षमता दो प्रकार की होती है। तो ये जो आपकी बियरिंग कैपेसिटी होती है, आपको इसके नाम से स्पष्ट है कि जो, जो धारण क्षमता होती है इसका मतलब क्या होगा कि जो भी आपका सॉइल है, अगर सॉइल की हम बात करें, सॉइल की धारण क्षमता की, तो सॉइल पे जितना भी लोड आ रहा है, ठीक है, जो भी आपकी सॉइल है, सॉइल पे जितना भी लोड आ रहा है, तो ये सॉइल उस लोड को अगर बियर कर लेती है बिना फेल हुए, तो वही लोड हमारा, वही क्या होती है, उसकी बियरिंग कैपेसिटी कहलाती है, ठीक है। तो अगर, अगर ये लोड तो बियर कर रही है लेकिन फेल हो जा रही है तो उसकी बियरिंग कैपेसिटी नहीं कहलाएगी। बिना फेल हुए अगर जि, जिस लोड को ये बियर कर ले रही है तो वही उसकी बियरिंग कैपेसिटी सॉइल की हो जाती है। और ये दो प्रकार की होती है, एक आपका होता है अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी यानी कि चरम धारण क्षमता, और दूसरा आपका होता है सेफ बियरिंग कैपेसिटी यानी कि सुरक्षित धारण क्षमता। तो अल्टीमेट और सेफ होता क्या है, देखिए अल्टीमेट जो बियरिंग कैपेसिटी है, नींव की चरम धारण क्षमता वह न्यूनतम भार है, मिनिमम लोड की बात की जा रही है, जिस पर मृदा इकाई क्षेत्रफल पर वहन करके फेल हो जाती है, इसे हम क्यू एफ से दर्शाते हैं। तो दो टर्म यहाँ पर आते हैं। अभी आपको बताया गया कि जो सॉइल है, सॉइल पर अगर कोई लोड आ रहा है तो ये लोड अगर सॉइल बियर कर लेती है बिना फेल हुए, जैसे इस लोड को बियर कर ले रही है और सॉइल फेल भी नहीं हो रहा है, तो उसको हम बोलेंगे बियरिंग कैपेसिटी। और अगर ये लोड को बियर करके और ये फेल हो जा रही है तो इसको हम बोलते हैं अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी यानी कि चरम धारण क्षमता। जिस मिनिमम भार पर, जो भी आपका न्यूनतम भार होता है, मिनिमम लोड होता है, जिस पर ये बियर करके और फेल हो जा रही है, वही हमारी चरम धारण क्षमता यानी कि अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी कहलाती है। इसको हम क्यू एफ से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट हमारा है सुरक्षित धारण क्षमता यानी कि शेप Bearing Capacity आपकी क्या होती है? मृदा की वह धारण क्षमता जो मृदा विफल हुए बिना सुरक्षा पूर्वक सहन कर लेती है, इसे हम क्यू एस से दर्शाते हैं। तो दो टर्म आपको बताए गए हैं कि अगर सॉइल पे कोई भी लोड आ रहा है तो अगर ये सॉइल लोड को बियर करके और फेल भी नहीं हो रही, बियर भी कर ले रही है, तो ये हमारी हो जाएगी शेप Bearing Capacity, सुरक्षित धारण क्षमता। अगर ये बियर करके और फेल हो जा रही है तो हमारी होगी अल्टीमेट Bearing Capacity. तो दो टर्म है, इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं मृदा की सुरक्षित धारण क्षमता, इसका एक फार्मूला भी है। तो सुरक्षित धारण क्षमता अगर हमको निकालना है शेप Bearing Capacity, तो जो अल्टीमेट Bearing Capacity है उसमें हम सुरक्षा गुणांक से जब डिवाइड करेंगे तो वहां से हमको इसकी जो सुरक्षित धारण क्षमता यानी कि शेप Bearing Capacity हमको मिल जाएगी। तो यहाँ पर सुरक्षा गुणांक हम लेते हैं तीन से पाँच, जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है या आपका फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चलते हैं तो तीन से पाँच होता है। क्यू एस आपका क्या हो जाएगा, सुरक्षित धारण क्षमता, क्यू एफ आपका चरम धारण क्षमता। तो यहाँ से आपका फार्मूला हो जाएगा क्यू एस यानी कि सुरक्षित धारण क्षमता इक्वल टू चरम धारण क्षमता जिसको हम क्यू एफ से डिनोट करते हैं अपॉन सुरक्षा गुणांक फैक्टर ऑफ सेफ्टी जिसको हम कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं। तो ये आपका फार्मूला है सुरक्षित धारण क्षमता निकालने का। अगर आपको चरम धारण क्षमता पता है तो उसमें सुरक्षा गुणांक से आप उसको डिवाइड कर दीजिए और वहां से आपको सुरक्षित धारण क्षमता मिल जाएगा। नेक्स्ट हमारा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मृदा की धारण क्षमता को प्रभावित करने वाले कारक। अभी पिछले वीडियो में ही आपको बताया गया था फैक्टर होते क्या, कारक होते क्या प्रभावित करने वाले। तो जो भी चीजें चीज़ों से मिलकर जो भी मटेरियल है या फिर जो भी पार्ट्स है जिससे मिलकर ये आ, इनकी Bearing Capacity या फिर जो भी सॉइल की Bearing Capacity होती है ये बनी होती है, तो वही उनको प्रभावित भी करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मृदा की धारण क्षमता पर निम्न तत्वों का प्रभाव होता है, जो इनसे रिलेटेड होते हैं वही इनको प्रभावित भी करेंगे। पहला हमारा है मृदा के प्रकार यानी कि टाइप्स ऑफ सॉइल। दूसरा हमारा मृदा की विशेषताएं, नींव की किस्म यानी कि नींव के जो टाइप्स होते हैं, मृदा के गुण, क्वालिटी ऑफ सॉइल, जो भी आपके भौम जल, मृदा का बैठाव, सेटलमेंट और संरचना की दृढ़ता, नींव की विशेषताएं। तो ये सभी जो पार्ट्स हैं ये सभी आपके मृदा की जो धारण क्षमता होती है इसको ये प्रभावित करने वाले कारक है, इनके द्वारा भी ये प्रभावित होते हैं। नेक्स्ट हमारा है धारण क्षमता ज्ञात करने की विधियां। तो धारण क्षमता जो Bearing Capacity है उसके कौन कौन से मेथड होते हैं। तो देखिए मृदा की धारण क्षमता ज्ञात करने हेतु निम्न विधियां हैं। पहला हमारा अनुभाविक विधि जिसको हम फ्रॉम बिल्डिंग कोड के नाम से जानते हैं, गणनाओं द्वारा, एनालिटिक मेथड, और फिर हमारा स्थलीय परीक्षण विधि यानी कि फ्रॉम फ्रॉम फील्ड टेस्ट। तो इस प्रकार से तीन मेथड है हमारे Bearing Capacity निकालने की, अनुभाविक विधि, गणनाओं द्वारा और स्थलीय परीक्षण विधि। तो यदि आपको किसी भी सब्जेक्ट की फ़िफ्थ सेमेस्टर की अगर पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं स्थलीय परीक्षण विधि आपकी क्या होती है। मृदा की धारण क्षमता स्थल पर ही परीक्षणों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। मृदा की धारण क्षमता ज्ञात करने की निम्न दो विधियां हैं। तो इसकी जो स्थलीय परीक्षण है तो इसका मतलब क्या है, फील्ड टेस्ट।
इसको हम फील्ड में टेस्ट कर लेते हैं, प्रयोगशाला में इसको करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो मृदा की धारण क्षमता स्थल पर ही परीक्षणों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। मृदा की धारण क्षमता ज्ञात करने की निम्न दो विधियां हैं, इसके भी दो मेथड होते हैं जो फील्ड टेस्ट हमारा है, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मेथड है ये आपके है प्लेट भार परीक्षण, प्लेट लोड टेस्ट के नाम से जिसको हम जानते हैं। दूसरा हमारा मानक भेदन परीक्षण यानी कि स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट। तो इसमें से जो आपका प्लेट लोड टेस्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बार बार ये एग्जाम में पूछा जाता है, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी ये क्वेश्चन बताया गया होगा कि आपका इंपॉर्टेंट है। तो इसको आप जरूर इसके फिगर को भी जो डायग्राम है इसको तैयार कर लें, जब भी एग्जाम में आता है तो इसका पूरा टेस्ट का जो प्रोसीजर है वो लिखेंगे और उसके बाद से इसका डायग्राम भी बनाएंगे। तो ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप जरूर तैयार कर लें। तो चलिए हम देखते हैं प्लेट लोड टेस्ट आपका होता क्या है। थोड़ा सा हम देखेंगे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लेकिन आप डिटेल में इसको पढ़ेंगे अपने बुक से या फिर जो भी सॉल्व पेपर होगा और पूरा डायग्राम के साथ इसको एग्जाम में आप बनाएंगे। यह मृदा की धारण क्षमता ज्ञात करने की स्पष्ट विधि है। इस विधि से मृदा का निषेधन यानी कि जो सेटलमेंट होता है, जो बैठाव होता है, वो भी हम ज्ञात कर सकते हैं प्लेट लोड टेस्ट से। यदि प्लेट 30 इंटू तीस सेंटीमीटर की है तो गड्ढे का साइज 1.5 इंटू 1.5 मीटर रखा जाएगा। इसमें क्या होता है कि एक प्लेट होती है आपकी और उसके बाहर बाहर हम गड्ढा बनाते हैं, तो जो प्लेट की साइज अगर 30 इंटू तीस सेंटीमीटर वर्गाकार है तो इस जो गड्ढे की साइज होगी 1.5 इंटू 1.5 मीटर हम रखेंगे। वर्गाकार गड्ढे की मुख्य गड्ढे के तल से गहराई डीपी निम्न सूत्र से ज्ञात कर सकते हैं। जो गहराई है उसको हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो देखिए निम्न सूत्र से हम ज्ञात करेंगे इसको। यहाँ पर एक फार्मूला है DP upon BP equal to D by B, ठीक है। डीपी और बीपी क्या है, डीपी और बीपी आपका है जो आपका प्लेट होता है उसका ये जो आपका गहराई और चौड़ाई है, और डी और बी जो आपका मेन जो गड्ढा है ये आपका उसकी गहराई और चौड़ाई है। तो डी आपका क्या है, नींव की गहराई हो गई, बी आपकी नींव की चौड़ाई हो गई, बीपी आपकी प्लेट की चौड़ाई है और डीपी आपकी गड्ढे के तल से मुख्य परीक्षण गड्ढे के तल की गहराई होती है। तो इस प्रकार से आपका कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था उसको यहाँ पर बताया गया। लेकिन प्लेट लोड टेस्ट के बारे में आप पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, इनका प्रोसीजर क्या होता है, कैसे हम इसको करते हैं और इस डायग्राम को भी बनाएंगे। यहाँ पर देखिए एक डायग्राम आपको दिखाया गया है। तो ये आपका फाउंडेशन लेवल है, नींव का तल है, यहाँ पर ये आपकी ये प्लेट है, ठीक है, ये प्लेट है और ये गड्ढे की जो चौड़ाई और गहराई है। तो जितना प्लेट होगा आपका उसके साइज से तीस अगर है, तीस सेंटीमीटर ले रहे हैं तो वन पॉइंट फाइव मीटर हम गड्ढे की साइज लेंगे। ये आपका कितना होता है, फाइव बीपी। अगर ये बीपी आपका वन है, ठीक है, तो इसका फाइव गुना ये गड्ढे की जो आपकी गड्ढे की चौड़ाई होगी, यानी कि अगर वन है तो ये फाइव सेंटीमीटर होगा। इस प्रकार से ये जो डी है, ठीक है, ये डीपी आपको दिखाया गया, जो प्लेट है आपकी प्लेट की गहराई है और प्लेट की चौड़ाई डीपी और बीपी, और डी और बी आपका जो गड्ढा है उसकी गहराई और चौड़ाई है। तो चलिए अब देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा है, यहाँ पर देखिए एक फिगर और आपको दिखाया गया है। ये आपका पूरी इनकी चौड़ाई फाइव बी पी, पूरी ये गहराई मतलब स्क्वायर है तो इसकी डायमेंशन सेम होगी। ये भी आपका बीपी है और ये आपका बीपी है, स्क्वायर प्लेट है, अंदर जो लगा हुआ है बाहर इसके गड्ढा बना हुआ है। तो इस प्रकार से हम प्लेट लोड टेस्ट करते हैं सॉइल की Bearing Capacity निकालने के लिए, और इसको हम सेटलमेंट भी ज्ञात कर सकते हैं इससे, ठीक है, जो बैठाव होता है मृदा का वो भी हम ज्ञात कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो है विशुद्ध चरम धारण क्षमता, ये आपका टर्म है, एक इंपॉर्टेंट है। नेट Bearing Capacity आपकी क्या होती है, जैसे हम देखें अल्टीमेट Bearing Capacity और शेप Bearing Capacity, इसी प्रकार से ये जो एक दो टर्म और हैं आपके, जो नेट Bearing Capacity विशुद्ध चरम धारण क्षमता वो क्या होती है, नींव तल की मृदा पर वह अतिरिक्त अधिकतम भार जिसे मृदा असफल हुए बिना सहन कर सकती है। जो फाउंडेशन लेवल होता है, नींव तल होता है, उसकी मृदा पर वह अतिरिक्त इस पर हम अधिकतम भार लगा रहे हैं जिसे मृदा असफल हुए बिना सहन कर सकती है, मृदा की विशुद्ध धारण क्षमता कहलाती है। तो ये आपकी हो गई नेट Bearing Capacity. जो हम अल्टीमेट और सेफ Bearing Capacity अभी पढ़े हैं तो उसमें क्या है कि जितना लोड है वही अतिरिक्त कोई भी लोड नहीं लगाते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी लोड है तो उसका फिक्स है कि इतना लोड इस पर लगना है, तो अगर वो लोड बिना विफल हुए वो बाहर सहन कर ले रही है तो उस, उसकी सेफ Bearing Capacity कहलाएगी। अगर लोड को बियर करके और फेल हो जा रही है तो हमारी अल्टीमेट Bearing Capacity कहलाती है। लेकिन इसमें क्या है कि इस लोड से भी अतिरिक्त अधिकतम भार हम लगा रहे हैं और फिर भी ये सहन कर ले रही है असफल हुए बिना, तो उसी को हम बोलते हैं नेट Bearing Capacity, यानी कि विशुद्ध चरम धारण क्षमता। मृदा की विशुद्ध चरम धारण क्षमता कहलाती है। इसे चरम धारण क्षमता में से मृदा भार कम करके ज्ञात किया जा सकता है, यानी कि जो आपका अतिरिक्त भार लगा रहे हैं तो इसको हम निकालेंगे कैसे, जो आपकी चरम धारण क्षमता होती है मृदा की, तो इसमें मृदा भार कम करके हम इसको ज्ञात कर सकते हैं। इसे हम क्यू एन एफ से दर्शाते हैं, क्यू एन एफ से दर्शाते हैं। विशुद्ध सुरक्षित धारण क्षमता इक्वल टू क्या हो जाएगा, चरम धारण क्षमता में से हम क्या करेंगे, मृदा का जो भार होगा वो हम माइनस कर लेंगे, तो यहाँ से हमको नेट Bearing Capacity मिल जाती है। यहाँ पर देखिए आर आपका क्या है, यहाँ पर formula Q N F equal to Q F minus R D. तो क्यू एफ आपका चरम धारण क्षमता हो गया अल्टीमेट Bearing Capacity, लेकिन आर डी क्या है, मृदा का भार है, तो इसमें से आर आपका क्या होता है, मृदा का घनत्व होता है, और डी आपका भूमि तल से नींव तल तक की गहराई होती है। तो इस प्रकार से हम ये सुरक्षित धारण क्षमता यानी कि नेट Bearing Capacity को निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है अनुमत धारण क्षमता यानी कि अलाउेबल बियरिंग प्रेशर क्या होता है, तो वह विशुद्ध भार जो नींव मृदा की इकाई पर बिना अपरूपण विफलता व अधिक बैठाव के डाला जा सकता है। जो आपका वह विशुद्ध भार जो नींव मृदा की जो इकाई पर बिना अपरूपण, जो बिना शियर, जो शियर फेलोर होता है उसके और अधिक बैठाव के डाला जा सकता है, वह भार आपकी मृदा का अनुमत धारण दाब कहलाता है। इसे हम क्यू ए से दर्शाते हैं। तो ये भी टर्म आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, अनुमत धारण दाब क्या होता है, अलाउेबल बियरिंग प्रेशर। नेक्स्ट हमारा प्लेट भार परीक्षण के प्रतिबंध, ये भी आपसे पूछा जो plate load test, plate load test हम हम पढ़े, इसके जो लिमिटेशन होते हैं, इसके क्या क्या प्रतिबंध होते हैं, ये पूछता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए फर्स्ट हमारा क्या है, फर्स्ट पॉइंट, यह परीक्षण ससंजक मृदाओं के लिए अधिक उपयुक्त एवं असंजक मृदाओं के लिए भी कार्य करता है। ससंजक मृदाओं के लिए अधिक उपयुक्त होता है और असंजक मृदाओं के लिए भी यह कार्य करता है। नेक्स्ट हमारा है, यह परीक्षण लगभग पाँच दिनों में पूर्ण कर लिया जाता है, परंतु ससंजक मृदाओं में निषेधन के लिए समय अधिक लगता है, अतः उपरोक्त मृदाओं हेतु निषेधन यानी कि सेटलमेंट के मान वास्तविक मान से कम प्राप्त होंगे। तीसरा हमारा जो लिमिटेशन है, प्लेट भार परीक्षण हवाई अड्डों यानी कि एयरपोर्ट के जो धावन पथ जो रनवे होता है एवं जो महामार्ग की मृदाओं हेतु उपयुक्त होता है। जो आपका प्लेट लोड टेस्ट होता है उसका हम टेस्ट किसके लिए करते हैं, जो रनवे जो महत्वपूर्ण आपके कार होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वहाँ पर हम प्लेट लोड टेस्ट करते हैं। तो ये आपका जो रनवे होता है एयरपोर्ट पर और जो आपके महामार्ग होते हैं, हाईवे वगैरह बनते हैं, तो उनके लिए हम ये टेस्ट करते हैं। नेक्स्ट हमारा है, यदि मृदा की परत समांगी यानी कि होमोजीनियस, मृदा के परत समांगी, होमोजीनियस का मतलब क्या होता है कि एक ही मटेरियल जिसके बारे में हम होमोजीनियस की बात कर रहे हैं तो आपका उनका पूरा मटेरियल एक समान है, अलग अलग मटेरियल से नहीं बने, उसी को हम बोलते हैं होमोजीनियस। नहीं है तो प्लेट भार परीक्षण से प्राप्त परिणाम अच्छे नहीं होते। यदि मृदा की परत जो होती है समांगी नहीं होती है तो जो प्लेट लोड टेस्ट से प्राप्त परिणाम होते हैं वो अच्छे नहीं होते। नेक्स्ट हमारा नींव के साइज का भी परीक्षण पर प्रभाव पड़ता है, जो फाउंडेशन की साइज है उसका भी इफेक्ट पड़ता है इस टेस्ट पर। अभी आपके हो गए प्लेट लोड टेस्ट के लिमिटेशन, तो लिमिटेशन भी आपसे पूछते हैं और ये टेस्ट भी आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। टेस्ट था मानक भेदन परीक्षण यानी कि स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट क्या होता है। मानक भेदन परीक्षण ससंजनहीन मृदाओं की ससंजनहीन मृदाओं की धारण क्षमता ज्ञात करने में प्रयोग करते हैं। जो ससंजनहीन मृदाएं होती हैं उनकी bearing Capacity निकालने के लिए हम स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट का प्रयोग करते हैं। स्थल पर ही यह परीक्षण किया जा सकता है क्योंकि इन मृदाओं का अक्षुब्ध नमूना प्राप्त करना कठिन होता है। जो इनके अनडिस्टर्ब सॉइल सैंपल होते हैं वो प्राप्त करना कठिन होता है, तो इनका हम टेस्ट स्थल पर ही करते हैं। इस परीक्षण में मोटी दीवार वाला विभक्त चामच मृदा प्रतिदर्श यंत्र यानी कि thick wall split spoon sampler जो होता है इसका हम प्रयोग करते हैं। इस यंत्र पर पैंसठ केजी के भार को पचहत्तर सेंटीमीटर की ऊंचाई से गिराकर मृदा में धंसाया जाता है। प्रतिदर्श यंत्र को परीक्षण मृदा में तीस सेंटीमीटर गहराई तक धंसाने के लिए लगाए गए आघातों की संख्या ज्ञात कर लेते हैं। यही आघातों की संख्या उस मृदा का बेधन मान या बेधन प्रतिरोध कहलाता है। इसे हम एन से दर्शाते हैं, कैपिटल एन से। तो ये आपका होता है स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट। इसको हम यहाँ पर देख सकते हैं, यंत्र पर पैंसठ केजी के भार को हम क्या करते हैं, पचहत्तर सेंटीमीटर की ऊंचाई से गिराकर मृदा में हम धंसाते हैं और उसके बाद हम क्या करते हैं, प्रतिदर्श यंत्र को परीक्षण मृदा में तीस सेंटीमीटर गहराई तक धंसाने के लिए लगाए गए जो आघातों की संख्या होती है उसको हम ज्ञात कर लेते हैं और यही आघातों की संख्या उस मृदा का आपका बेधन मान या बेधन प्रतिरोध कहलाता है, जिसे हम कैपिटल एन से दर्शाते हैं। तो ये आपको कैपिटल एन ज्ञात करना होता है। ये आपका डायग्राम है जिससे हम स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट करते हैं। स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट का उपकरण है, ऑपरेटस है। इस प्रकार से ये कुछ होता है। तो आप इसका जब भी एग्जाम में आता है तो इसका डायग्राम भी बनाइए इसके साथ साथ और इसके जो भी टेस्ट है उसके बारे में आप लिखिए। तो इस प्रकार से डायग्राम दिया गया। तो यहाँ पर आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, Bearing Capacity of Soil. तो ऐसे वीडियोस के लिए आप चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।